दोस्तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि अम्रिसर वाकिंग टूर की हर एक एपिसोड में ये कोशिश रहती है कि अम्रिसर के किसी famous food या फिर किसे hidden gems किसी unseen sightseeing के उपर आपको लेके जाना और उसके प्रती आपको जानकारी देना दोस्तो बात हम जब करते हैं अम्रिसरी खानों की तो सबसे पहला जो हमारे mind में आती है चीज वह आती है अम्रिसर के famous school चे और अगर आप अम्रिसर में घूमन temple से hardly first minute का walking distance है मैं जिससा में खड़ा हूँ पहलवान दी हटी के बाहर पहलवान दी हटी जो की काफी famous जब हम बात करते हैं अम्रिसरी कुल्चे की तो चलिए चलते हैं और चकते हैं आज एक नया स्वात अम्रिसर वाकिंग टूर के साथ come with me let's go हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है तो दोस्तों मैंने यहां पी ओर्डर किया था जाला कुल्चा और दूसरा मैंने किया था विर्चोळा कुल्चा यह वाला जो झाल है यह मसाले वाला फुचा है और यह काफी सफाइश है यह मिर्च वाला कुल्चा इसको बोला जाता है, आप देख सकते हैं शौलो की सबजी मेरिको साथ में मिली है, देख सकते हैं कुदीने और इमली की कटनी है मसाले वाला कुल्चा है, इसके अंदर की फिलिंग आप देख सकते हैं, काफी बढ़िया तरीके से फिलिंग की गई है, काफी ज़्यादा मसाले इसमें डाले गई हैं, लेकिन फिल भी खाने के बाद मेरे को लग रहा है कि जो इसका टेस्ट है वो काफी बैलनस है, यह जो है म मिर्स्वाला कुल्चा की फिलिंग आप देख सकते हैं, काफी निसका डाले गई है, ऊसके साथ साथ पयाज, दोबी, आलू, यह सब इसमें डाला गया है और साथ में हरी मिछ काफी पिल की गई है और देखने में काफी ब्राउनिश कलर रग रहा है, लेक्मी ट्राई कि इस वो काफी बढ़िया है, इसके साथ जो चेटनी है, वो मेरे को काफी बढ़िया लगी, और शोलो की सब्जी का क्या कहना, एक बढ़िया टेस्ट आपको यहाँ पर जरूर मिलेगा, I will highly recommend कि आप यहाँ पर आएं, और अमरी सरी कुल्चा पहरवान दी हटी पर जरूर खाएं, आपको यह वीडियो कैसी लगी, अपने कॉमेंट्स जरूर दीजेगा, थैंक यू सो मुझ, बाई!